अस्सलाम वालेकुम। तो स्वागत है आप सभी का gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और आज का ये जो वीडियो है आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और मोस्ट रिक्वेस्टेड वीडियो है, क्योंकि आप लोग का बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहा था कि Seyaq O Sabaq को समझा दीजिए, जो कि आप लोग के एग्जाम में हर साल क्वेश्चन पूछा जाता है। Seyaq O Sabaq से रिलेटेड क्वेश्चन आप लोग के बोर्ड एग्जाम में हर साल पूछना ही पूछना है, इसमें तो कोई शक ही नहीं है। अभी तो शायद चार नंबर का पूछा जा रहा है, लेकिन पहले दस नंबर का पूछा जाता था। अब देखिए इस साल कितने नंबर का पूछेगा, लेकिन जितना भी नंबर का पूछे आप लोगों का पूरा का पूरा मार्क्स मिल जाने वाला है, क्योंकि आप लोग जानते हैं कि Seyaq O Sabaq को लेकर अब मैं आ गई हूँ। बहुत ही अच्छे तरीके से निचोड़ निकाल कर आज के इस वीडियो में हम लोग Seyaq O Sabaq को समझेंगे, क्या है Seyaq O Sabaq, किस तरह से आप लोगों को एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है, Seyaq O Sabaq के हवाले से किस तरह से तशरीह किया जाता है, हंड्रेड परसेंट सही तरीका क्या है लिखने का, ये हर एक चीज़ पर आज के इस वीडियो में हम लोग फुल्ली डिस्कस करने वाले हैं। यानी कि Seyaq O Sabaq से संबंधित सारा डाउट आज के इस वीडियो में हंड्रेड परसेंट आउट हो जाने वाला है, एक भी कंफ्यूजन नहीं बचेगा। यानी कि this video is most important for you, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट। चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। लेकिन हाँ, स्टार्ट करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है आप सभी लोगों से कि अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। सब्सक्राइब कर लेने के बाद बेल आइकन यानी कि घंटी को दबाकर ऑल का ऑप्शन क्लिक कर लेना है। उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का और ऑल लाइव क्लास का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचेगा। और उसके बाद से वीडियो को लाइक करना नहीं भूलना है, फटाफट लाइक कर दे और चारों तरफ शेयर कर देना है अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास जितना ज़्यादा हो सके। So now let's begin the video. समझते हैं हम लोग Seyaq O Sabaq है क्या चीज़। लेकिन इसको समझने से पहले आप लोगों को पता रहना चाहिए कि हिस्सा शायरी क्या है और हिस्सा नस्र क्या है। अगर ये दोनों चीज़ आप लोगों को पता है तो आप आसानी से Seyaq O Sabaq को समझ जाएंगे, एक परसेंट भी परेशानी नहीं होगी। आप लोग जानते हैं हिस्सा शायरी जो शायरी के अंदाज में लिखा जाता है उसको हिस्सा शायरी यानी कि शायरी के कैटेगरी के अंतर्गत रख दिया जाता है। जैसे कि नज़्म यानी कि कविता, नज़्म जो है ना वो शायरी के अंदाज में लिखा जाता है, तो नज़्म को आप लोग हिस्सा शायरी के अंतर्गत रख देंगे। उसी तरह है गज़ल, गज़ल को भी शायरी के अंदाज में लिखा जाता है ना, शेर होता है, अशार वगैरह, ठीक है, तो गज़ल को भी हिस्सा शायरी के अंतर्गत रखा जाता है। उसी तरह है मरसिया, मतलब जो शायरी के अंदाज में लिखा जाए उसको कहा जाता है हिस्सा शायरी, यानी कि हिस्सा शायरी के अंतर्गत रख देते हैं, ठीक। अब एक होता है हिस्सा नस्र, जो शायरी के अंदाज में नहीं बल्कि आम बोलचाल की तरह लिखा जाता है, जैसे कि हम नॉर्मली बातचीत करते हैं ना उस तरह लिखा जाए, उसको हिस्सा नस्र के अंतर्गत रखा जाता है। जैसे कि कहानी हो गया, कहानी जिस तरह हम लोग नॉर्मली बातचीत करते हैं उसी तरह लिखा जाता है कि एक राजा था, वो यहाँ गया वहाँ किया, आवाम की बहुत ज़्यादा मदद किया, तो वगैरह वगैरह। जिस तरह हम लोग बातचीत करते हैं उसी तरह कहानी लिखा जाता है। उसी तरह मजमून हो गया, निबंध आम बोलचाल की तरह लिखा जाता है। तो जो नॉर्मली बातचीत की तरह लिखा जाए उसको हिस्सा नस्र के अंतर्गत रख देंगे। हिस्सा नस्र के अंतर्गत क्या आ जाएगा, कहानी आ जाएगा, अफसाना, उसके बाद से मजमून यानी कि निबंध, खुद नविश्त हो जाएगा, खाका हो जाएगा, दास्तान हो जाएगा, जो नॉर्मली आम बोलचाल की तरह लिखा जाए उसको हिस्सा नस्र कहा जाता है, हिस्सा नस्र के अंतर्गत रखा जाता है, ठीक है।
तो यहाँ पर दो कैटेगरी है, एक हिस्सा शायरी और एक हिस्सा नस्र। अब आप लोगों के एग्ज़ाम में दोनों कैटेगरी से क्वेश्चन पूछता है। कैसे? हिस्सा शायरी से कोई भी एक शेर उठा लेगा, एक शेर नहीं उठाता है, पांच अशार उठाता है, ठीक है। अब वो गज़ल का भी हो सकता है, नज़्म का भी हो सकता है, या फिर मरसिया का, मतलब कोई भी पांच शेर उठा लेगा और बोलेगा कि इसमें से किसी दो अशार की तशरीह करे। यानी कि हिस्सा शायरी से आप लोगों से क्वेश्चन पूछता है शेर की तशरीह करने को, ठीक है। तो आप लोग शेर की तशरीह करना जानते हैं। अब आ जाइए हिस्सा नस्र के अंतर्गत। हिस्सा नस्र के अंतर्गत तो शेर होता ही नहीं है, ये तो आम बोलचाल की तरह लिखा जाता है ना। तो यहाँ पर हिस्सा नस्र से शेर की नहीं बल्कि इक़्तिबास की तशरीह करने के लिए बोलता है। जी हाँ, इसमें तो शेर होगा नहीं, इक़्तिबास। अब समझिए, इक़्तिबास का मतलब होता है अंश, छोटा सा अंश या फिर छोटा सा टुकड़ा। इक़्तिबास का मतलब क्या? छोटा सा टुकड़ा, दो तीन लाइन का या फिर चार लाइन का या फिर पांच लाइन का। यानी कि हिस्सा नस्र में जो पाया जाता है अफसाना, यानी कि कहानी, मजमून, खुदनवीस, दास्तान जो भी है, उसमें से चार पांच लाइन उठा दिया जाता है, उसी को कहा जाता है इक़्तिबास। यानी कि हिस्सा नस्र में अफसाना हो सकता है, मजमून हो सकता है, खुदनविस्त हो सकता है, खाका हो सकता है, उसी में का चार लाइन या फिर दो लाइन या फिर तीन लाइन उठाकर और बोलता है कि इस इक़्तिबास की तशरीह सियाक व सबाक के हवाले से करे। तो यहाँ पर आप लोग को समझ में आ गया होगा, थोड़ा सा माइनर सा अंतर है, फिर से बता दे रही हूँ। जिस तरह हिस्सा शायरी में शेर की तशरीह की जाती है, उसी तरह हिस्सा नस्र में शेर की नहीं बल्कि इक़्तिबास की तशरीह की जाती है, क्योंकि हिस्सा नस्र में तो शेर होता नहीं है, इसमें तो आम बोलचाल की तरह लिखा जाता है, कहानी होता है, मजमून होता है, खुदनविस्त होता है, दास्तान होता है, इसमें शेर नहीं होता है, इसीलिए इक़्तिबास लिया गया है। यानी कि उसी में एक चार पांच लाइन उठा लिया जाता है जिसको कहा जाता है इक़्तिबास, यानी कि छोटा सा अंश, छोटा सा टुकड़ा, और उसी इक़्तिबास की तशरीह करने के लिए बोलता है, और उसी इक़्तिबास की तशरीह करना ही सियाक व सबाक कहलाता है। यानी कि समझिए यहाँ पर सियाक का मतलब होता है के पहले, बिफोर, और सबाक का मतलब होता है के बाद, यानी कि आफ्टर। यानी कि जो इक़्तिबास, जो टुकड़ा आपको दिया गया है उसके पहले और उसके बाद में जो भी बातें बताई गई है उसको मिक्स करके आप लोग तशरीह करें कि उस चैप्टर में क्या बताया गया है, किस चीज़ पर जिक्र किया गया है। समझ में आ गया? अब एग्जाम्पल लेकर समझते हैं, क्वेश्चन को देखते हैं हम लोग। देखिए पिछले साल पूछा था क्वेश्चन, मैं आपकी स्क्रीन के ऊपर रख रही हूँ। तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं स्क्रीन पर शो हो रहा होगा ये क्वेश्चन जो कि पिछले साल पूछा जा चुका है, वही वाला क्वेश्चन मैं उठाई हूँ। और देखिए किस तरह से पूछा है कि मंदरजा ज़ैल इक़्तिबास की तशरीह सियाक व सबाक के हवाले से कीजिए। बिल्कुल इसी तरह आप लोग के एग्जाम में इस साल भी क्वेश्चन पूछेगा, इसको अच्छे से पढ़ लीजिए। अब यही वाला क्वेश्चन नहीं पूछेगा, इस मतलब ये वाला नहीं, क्वेश्चन चेंज हो जाएगा, बस तरीका यही रहेगा पूछने का। किस तरह से पूछा है कि मंदरजा ज़ैल इक़्तिबास की तशरीह सियाक और सबाक के हवाले से कीजिए। इसी तरह यही तरीका रहेगा पूछने का, बस नीचे जो इक़्तिबास है ना ये चेंज हो जाएगा। यहाँ पर दो लाइन का इक़्तिबास दिया है, आप लोग के आप लोग के एग्जाम में तीन लाइन का भी दे सकता है, चार लाइन का भी दे सकता है, बस ये इक़्तिबास चेंज होते रहता है। अब इसी इक़्तिबास को, इसी छोटे से अंश, छोटे से टुकड़े को पढ़कर आप लोग को अनुमान लगाना रहता है कि ये इक़्तिबास कौन से चैप्टर से लिया गया है।
अब ये जो इक़्तिबास है ये मज़मून का भी हो सकता है, अफसाना का भी हो सकता है, खाका का भी हो सकता है, खुदनविस्त का भी हो सकता है, दास्तान का भी हो सकता है। तो पढ़ना है और अनुमान लगाना है कि कौन से चैप्टर से लिया गया है। और जब आप लोग को पता चल जाए कि हाँ ये इक़्तिबास इस चैप्टर से लिया गया है, तो आप लोग को पता होगा कि उस चैप्टर में क्या बताया गया है, कौन से मुद्दे पर बात की गई है। तो बस इस इक़्तिबास के आगे और पीछे क्या क्या बातें की गई हैं, उस चैप्टर में कौन से मुद्दे पर चर्चा किया गया है, ये हर एक बात को जोड़ जाड़ कर आप लोग को लंबा चौड़ा करके तशरीह कर देना है, ठीक है। इसी को कहते हैं सियाक व सबाक के हवाले से इक़्तिबास की तशरीह करना। अब सुनिए, जब आप लोग सियाक व सबाक के हवाले से किसी भी इक़्तिबास की तशरीह करें तो तीन बातों का ध्यान रखना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होता है। पहली बात ये कि जिस इक़्तिबास को पढ़ें और आप लोग को पता चल गया कि हाँ ये इक़्तिबास इस चैप्टर से लिया गया है, तो उस चैप्टर का नाम लिखना ज़रूरी रहता है स्टार्टिंग में। मैं आप लोग को लिखी हूँ यहाँ पर, पढ़कर बताऊँगी, लेकिन ये तीन बात पहले ध्यान से सुन लीजिए। पहली कि स्टार्टिंग में चैप्टर का नाम लिखना ज़रूरी रहता है, जिस इक़्तिबास जो इक़्तिबास जिस चैप्टर से लिए गए उस चैप्टर का नाम लिख दो। उसके बाद से दूसरी बात ध्यान रखना है कि उस चैप्टर के राइटर का नाम आप लोगों को पता रहना चाहिए, याद रहना चाहिए, राइटर का भी नाम लिखना ज़रूरी है। और तीसरी बात ये कि उस चैप्टर में कौन से मुद्दे पर बात की गई है और क्या क्या मतलब बताया गया है उस चैप्टर में, ये हर एक चीज़ आप लोग को मालूम रहना चाहिए, वो लिखना पड़ता है। ये तीन चीज़ें अगर आप लोग को मालूम है ना तो आसानी से सियाक व सबाक के हवाले से आप लोग तशरीह कर देंगे। तो चलिए, ये जो क्वेश्चन पूछा गया है मंदरजा ज़ैल इक़्तिबास की तशरीह सियाक व सबाक के हवाले से कीजिए, और यहाँ पर इक़्तिबास दिया गया है, क्या तुझ में इतनी ताकत नहीं कि खुदा के नाफरमान इंसान को अपनी आतशी तमाचे से खबरदार कर दे? बेशक तुझ में सब ताकतें खुदा ने रखी है, मगर तू अच्छी ताकतों को काम में लाता है जिससे किसी को तकलीफ़ या किसी की दिल आज़ारी ना हो। इसको पढ़ने के दौरान आप लोग को पता चल गया होगा कि ये जो इक़्तिबास है, छोटा सा टुकड़ा कौन से चैप्टर से लिया गया होगा। ये मैं तो इसी तरह बता सकती हूँ। ये जो इक़्तिबास है ये लिया गया है मिट्टी के तेल नाम के चैप्टर से, ठीक है, जिसके राइटर है ख्वाजा हसन निज़ामी। बस, और उस चैप्टर में मिट्टी के तेल के ऊपर ही डिस्कस किया गया है। इतना तीन चीज़ें मालूम चल गया ना, आप आसानी से लिख देंगे। अब देखिए, इसी का सियाक व सबाक के हवाले से मैं तशरीह करके बोर्ड पर लिखी हूँ। यही वाला क्वेश्चन है, इसी क्वेश्चन का आंसर मैं बोर्ड पर लिखी हूँ। अब अब इसको मैं पढ़कर आप लोगों को बताती हूँ कि लिखना कैसे है। अब इसी तरह दूसरा कोई भी इक़्तिबास यहाँ पर दे देगा तो कैसे आप लोगों को तशरीह करना है, ये मैं आप लोगों को ये एग्जाम्पल लेकर आप लोगों को समझाती हूँ। अगर आप लोग यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं ना, पहले ले लीजिए यहाँ तक स्क्रीनशॉट, क्योंकि मैं मार्कर से लिखूंगी तो फिर रफ टाइप का दिखाई देगा तो अच्छा नहीं लगेगा। तो पहले ही आप लोग स्क्रीनशॉट I think ले लिए होंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्टिंग देखिए कैसे करना है आप लोगों को। स्टार्टिंग सिंपली आप लोगों को जिस तरह मैं लिख दी हूँ कि पेश नज़र इक़्तिबास ख्वाजा हसन निज़ामी के शामिल निसाब मजमून मिट्टी का तेल से माखूज़ है। इसी तरह आप लोगों को स्टार्टिंग करना है। पेश नज़र इक़्तिबास, ये जो है ना स्टार्टिंग, ये हर जिस भी इक़्तिबास की आप लोग तशरीह करें स्टार्टिंग यही रखिएगा, पेश नज़र इक़्तिबास। अब जिस इक़्तिबास की आप लोग तशरीह कर रहे हैं उस इक़्तिबास के चैप्टर और राइटर का नाम यहाँ पर लिखना है। जिस तरह मैं लिखी हूँ, ये इक़्तिबास था ख्वाजा हसन निज़ामी का और कौन से चैप्टर से, तो मिट्टी का तेल। ठीक, तो वही मैं लिख दी हूँ कि पेश नज़र इक़्तिबास ख्वाजा हसन निज़ामी के शामिल निसाब मज़मून मिट्टी का तेल से माखूज़ है। यानी कि ख्वाजा हसन निज़ामी का जो शामिल निसाब मज़मून है ना, हम लोग के सिलेबस में, हम लोग के बुक में जो दिया गया है मज़मून निबंध मिट्टी का तेल, उससे माखूज़ है, यानी कि उससे ये इक़्तिबास, ये टुकड़ा लिया गया है मिट्टी के तेल नाम के चैप्टर से। बस इसी तरह आप लोगों को भी स्टार्टिंग करना है। इस इक़्तिबास के राइटर थे ख्वाजा हसन निज़ामी, इसीलिए मैं ख्वाजा हसन निज़ामी लिखी हूँ। और ये इक़्तिबास मिट्टी के तेल नाम के चैप्टर से लिया गया था, जो कि एक मज़मून है, तो इसीलिए मिट्टी का तेल और मज़मून लिख दी हूँ। अब आप लोगों का इक़्तिबास किसी और चैप्टर का भी हो सकता है। अब ज़रूरी नहीं कि आप लोग के एग्ज़ाम में मिट्टी का तेल का ही इक़्तिबास पूछे कि इस इक़्तिबास की तशरीह करें, कोई और चैप्टर का भी एक छोटा सा टुकड़ा यानी कि इक़्तिबास उठा सकता है। मान लीजिए भूले बिसरे गीत नाम का जो अफसाना है, कहानी, उसका एक छोटा सा इक़्तिबास उठा लिया और बोल दिया कि इस इक़्तिबास की तशरीह seyaq O Sabaq के हवाले से कीजिए। तो अब आप लोग का चैप्टर चेंज हो गया ना, तो अब आप लोग स्टार्टिंग कैसे करेंगे तशरीह करना? पेश नज़र इक़्तिबास, ये तो स्टार्टिंग यही रहेगा। बस ये जो ख्वाजा हसन निज़ामी है ना, ये हट जाएंगे, क्योंकि भूले बिसरे गीत नाम के चैप्टर के राइटर कौन है, मुसन्निफ़ का नाम याद रहना चाहिए, वो है शफ़ी जावेद। तो ख्वाजा हसन निज़ामी की जगह क्या आ जाएगा, शफ़ी जावेद आप लोग लिखेंगे। तो पेश नज़र इक़्तिबास शफ़ी जावेद के शामिल निसाब मज़मून नहीं बल्कि अफसाना, भूले बिसरे गीत क्या है, अफसाना है, तो अफसाना भूले बिसरे गीत से माखूज़ है। इसी तरह बस राइटर का नाम चेंज हो जाएगा, मज़मून अगर है तो मज़मून रहेगा, अगर खाका है तो खाका रहेगा, अफसाना है तो अफसाना लिखना है और फिर चैप्टर का नाम लिखना है। स्टार्टिंग आप लोग को इसी तरह करना है, ठीक है। ख्वाजा हसन निज़ामी के शामिल निसाब मज़मून मिट्टी का तेल से माखूज़ है, जिसमें मिट्टी के तेल को मौजू बनाया गया है, यानी कि मिट्टी का तेल ही इस चैप्टर का टॉपिक है, ठीक है। मिट्टी के तेल के ऊपर डिस्कस किया गया है। चुनांचा मिट्टी के तेल के बारे में मज़मून निगार फरमाते हैं। देखिए कितने अच्छे तरीके से शब्दों को सजा कर लिखा गया, इसी तरह आप लोगों को भी लिखना है। चुनांचा मिट्टी के तेल के बारे में मज़मून निगार जो ख्वाजा हसन निज़ामी हैं वो फरमाते हैं कि मिट्टी का तेल जिसके दम से पूरी दुनिया रोशन हो पाती है, वह मिट्टी का तेल बेगर्ज़ व बेताल्लुक़ है, क्योंकि इसकी रोशनी में शराब ख्वारी हो या इबादत इलाही, इसे बस रोशनी देने से काम है। बेशक मिट्टी के तेल में इतनी ताकत खुदा ने रखी है कि उन ताकतों का इस्तेमाल करके खुदा के नाफरमान इंसान को अपनी आतिशी तमाचे से ख़बरदार कर दे, लेकिन वह अपनी अच्छी ताकतों को काम में लाता है जिससे किसी को तकलीफ़ या किसी की दिल आज़ारी ना हो। अगर इंसान भी इसी तरह सुलह की पॉलिसी पर अमल करे तो दुनिया में ऐसा ही अमन कायम हो सकता है। देखिए कितने अच्छे तरीके से मैं इक़्तिबास की तशरीह कर दी हूँ। स्टार्टिंग आप लोगों का इसी तरह रखना है और एंड भी आप लोग को इसी तरह करना है। नॉर्मली जो बात जहाँ पर जाकर ख़त्म हो जाती है वहीं पर जाकर आप लोग को एंड भी करना है, ठीक है। तो ये लंबा चौड़ा देखिए, जिस इस चैप्टर में मिट्टी के तेल नाम के चैप्टर में जो भी बातें बताई गई है शॉर्टकट में मैं यहाँ पर लिख दी हूँ, हो गया तशरीह। ज़्यादा जो स्टूडेंट टफ समझते हैं ना, ऐसा कुछ भी नहीं है। जिस तरह शेर की आप लोग तशरीह करते हैं उसी तरह आप लोग को इक़्तिबास की तशरीह करना है। स्टार्टिंग अच्छा होना चाहिए, क्योंकि स्टार्टिंग में ही ना जो कॉपी चेक करने वाला है होता है वो पढ़ता है कि स्टार्टिंग आप लोगों का कैसा है, बीच में लंबा चौड़ा थोड़ा सा गलती भी हो जाएगी तो कोई दिक्कत नहीं है। तीन बातों का ध्यान रखना है। पहला ये कि उस इक़्तिबास के चैप्टर का नाम क्या है, नाम लिख देना है, राइटर का नाम क्या है, राइटर का भी नाम लिख देना है, और उस चैप्टर में कौन से मुद्दे पर बात की गई है। ये तीनों चीज़ आप लोग समझ गए। और उस इक़्तिबास के आगे पीछे बातों को क्या बताया गया, सबको जोड़ जाड़ कर आप लोग को लंबा चौड़ा तशरीह करके लिख देना है, बस बात ख़त्म। I think आप लोगों को समझ में आ गया होगा। कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। बाकी मैं आप लोगों को जो कुछ भी समझाई समझ में आया ना, तो अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए तो फटाफट लाइक कर दे और चारों तरफ शेयर कर दे, और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में या फिर अगले लाइव क्लास में। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।